सर्दियों में पालक खाना तो बनता है और इन सर्दियों में पालक की एक बहुत अच्छी रेसिपी आज शेयर करूँगी। लहसुनी पालक खाने में जितना अच्छा है, सेहत के लिए उतना ही अच्छा है। और मेरे वीडियो पे आप देख पा रहे होंगे कितना बेहतरीन दिख रहा है। इसको रोटी के साथ, चावल के साथ आप एंजॉय कर सकते हैं। ताज़े ताज़े पालक का बना हुआ लहसुनी पालक, इसका स्वाद का क्या कहना। आप इसको एक बार बनाइए और एंजॉय कीजिए Su's Food Corner स्टाइल का लहसुनी पालक। नमस्कार, मैं हूं शुभंकरी और आप सबका स्वागत करती हूं मेरा चैनल Su's Food Corner पे। उम्मीद करती हूं कि आप सब ठीक होंगे। मेरे चैनल पे अगर आप नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल बटन को टैप करना बिल्कुल मत भूलिएगा। बेल बटन के ऑल पे क्लिक कीजिएगा और मेरे वीडियोस को इतना पसंद करने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। इस लहसुनी पालक का रेसिपी को मैं बनाऊंगी मेरे अपने खुद के बालकनी में उगाए हुए पालक से, और क्योंकि घर का उगाया हुआ है, ऑर्गेनिक है, बिना फर्टिलाइज़र का है। और इसको देखिए कितना बेबी छोटा-छोटा पत्ता है पालक का, इसमें ज़्यादा डंठल नहीं होता, बहुत सॉफ्ट रहता है। और ऐसे पालक अगर आपको ताज़े पालक घर का मिले तो उससे इस रेसिपी का स्वाद दुगना हो जाता है। तो बहुत प्यारा रेसिपी शेयर करूँगी, इस वीडियो को लास्ट तक देखिए। तो चलिए बनाते हैं। तो ये पालक को मैं धो के अच्छे से इसको अलग रख दी हूँ। अब एक डेढ़ लीटर पानी में गर्म करूँगी, अच्छे से एक उबाल आ जाएगा तब तक गर्म करूँगी। पानी को अच्छे से उबालना है हाई आंच पे, फिर हम पालक डालेंगे। अगर आप पालक डालने के बाद पानी को उबालेंगे तो पानी जो पालक का कलर है उतना हरा नहीं रहेगा, काला पड़ जाएगा। तो छोटी-छोटी बातें हैं, उसका ध्यान रखेंगे। तो जब पानी मेरा एकदम अच्छे से उबल जाए तो उसमें फ्लेम हाई करके हम सारे पालक डाल देंगे। और जैसे मैंने बोला घर का पालक है, एकदम बड़ा वाला पालक नहीं है, बेबी पालक है, तो ये बहुत जल्दी तुरंत ब्लांच हो जाएगा। तो इसको बहुत ज़रूरी टिप है, तब तक बस ब्लांच करना है जब तक आप दस गिन पाए। Ten nine eight seven six five four three two one, बस जब एक बार पानी के अंदर चला जाए तो उतना ही काउंटडाउन में इसको करना है। देखिए मैं वो चीज़ को शूटिंग करके आपको दिखा रही हूँ। दस सेकंड ही पानी में रखना है, उससे ज़्यादा नहीं रखना है। तो बस मेरा दस सेकंड हो गया। अब इसको गैस ऑफ कर दें और इसको मैं तुरंत गर्म पानी से हटा के खुले पानी में, ठंडा पानी में कल के नीचे धोऊंगी ताकि इसका अंदर का हीट चला जाए। तो बहुत ज़रूरी टिप ये है, जब भी पालक आप ब्लांच करें ये प्रोसेस यूज़ करें। तो बस दस सेकंड हो गया, इसको मैं हटा दी गैस पे और कल के नीचे ओपन पानी, बहता पानी में, बेसिन में आप उसको कल खोल के इस तरह से स्ट्रेनर में डाल दें ताकि गर्म पानी एक निकल जाए और ऊपर से हम इंस्टेंटली ठंडा पानी डालें। आप चाहें तो एक बाउल के अंदर आइस डाल के भी इसको डाल सकते हैं, पर इस तरह से मैं कल के नीचे कर रही हूँ, काम जल्दी हो जाता है। और कम से कम दो से तीन मिनट तक इसको अच्छे से पलट पलट कर इस तरह से धोइए ताकि इसका जो हीट है, जो पालक के अंदर रिटेन किया होगा गर्म पानी का हीट, वो निकल जाए और हमारा पालक का टेम्परेचर इंस्टेंटली कम हो जाए। ऐसा होगा तो कलर बहुत सुंदर आएगा। तो बस इस तरह से करके इसको मैं डिवाइड कर ली हूँ। 80% का मैं प्योरी बना दूँगी। देखिए अच्छे से निचोड़ लें और बिना पानी डाल के प्योरी बनाएं। तो बिना पानी डाले इसको मैं प्यूरी बनाऊंगी, एकदम फाइन प्यूरी बनेगा। और देखिए मेरा पालक का प्यूरी का कलर कितना लाजवाब आया है, शानदार हरा ग्रीन रंग आया है। अगर पालक को हम अच्छे से ब्लांच नहीं करेंगे तो ये प्यूरी का कलर कभी भी ऐसा नहीं आएगा, काला पड़ जाएगा, पकाएंगे तो और काला हो जाएगा, वो मज़ेदार बात नहीं आएगा जो लहसुनी पालक में होना चाहिए। तो जब आप ये वीडियो देख लें और कभी ट्राई करें तो ये सारे बातें ध्यान में रखिए। लहसुनी पालक आपका इतना अच्छा बनेगा कि सब लोग उंगलियां चाटते रह जाएंगे। तो मेरा प्यूरी रेडी है। बाकी जो 20% बचा ना उसको मैं चॉप कर ली हूँ। तो इस तरह से एक सौटे पैन ली हूँ, मीडियम हाई फ्लेम पे गरम की हूँ। दो बड़े चम्मच कड़वा तेल Mustard Oil डाल के जब गर्म हो जाए उसमें दो सूखी लाल मिर्च डाल दी हूँ और उसमें एक बड़ा चम्मच जीरा को अच्छे से चटकने दूंगी। तो जब जीरा अच्छे से चटक जाए उसमें एक छोटा साइज़ का या Medium Size का प्याज बोल सकते हैं, एकदम भी छोटा नहीं, Medium Size के प्याज को छोटा छोटा काट के एकदम बारीक बारीक चॉप करके उसमें डाल दूंगी और मीडियम हाई फ्लेम पे इसको अच्छे से मैं भूनूंगी तब तक जब तक कि हल्का सा गोल्डन बन होना स्टार्ट ना हो जाए। तो बस एक दो मिनट उसमें लगेगा, हमको पूरा गोल्डन नहीं करना है। उस बीच में 10 से 12 लहसुन का कली और दो हरा मिर्च को एकदम बारीक बारीक काट ली हूँ। आप चाहें तो उसको क्रश भी कर सकते हैं। तो उसको मैं इस प्याज में डाल दूँगी। फ्लेम अभी मीडियम हाई पे ही है और सब चीज़ों को अच्छे से प्याज, लहसुन, हरा मिर्च और जीरा सबको अच्छे से भून लूँगी। लाइट गोल्डन होने तक भूनेंगे। देखिए बहुत प्यारा सा कलर आता है और इसका स्मेल ना इतना अच्छा आता है। तो भून इस तरह से भून लेंगे और जब आपको लगे कि सब अच्छे से भुना गया है तब इसमें हम डालेंगे एक बड़ा चम्मच बेसन। मैं जितना पालक ली हूँ उतना में मैं एक बड़ा चम्मच बेसन डालूंगी। आप पालक का क्वांटिटी अगर ज़्यादा ले रहे हैं तो आप बेसन का क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। बेसन से टेक्सचर आएगा और बहुत अच्छा क्रीमीनेस आएगा। तो इसमें मैं एक बड़ा चम्मच बेसन डाल दी और अच्छे से इस बेसन को अभी फ्लेम लो मीडियम कर दूंगी और इसको भूनूंगी। बेसन डालने के बाद ध्यान से फ्लेम को लो मीडियम करना है और इसको भूनना है तीन से चार मिनट ताकि बेसन का जो कच्चापन है ना वो चला जाए। अगर हाई फ्लेम पे हम भूनेंगे बेसन जल जाएगा और वो स्वाद फिर नहीं आएगा। तो जब अच्छे से लो मीडियम फ्लेम पे बेसन भुना जाए तीन चार मिनट तक, उसके बाद इसमें जो चॉप करके हम रखे थे ना बीस परसेंट निकाल के, जितना पालक हम ब्लांच किए थे लगभग दो या ढाई बड़े चम्मच होंगे, वो डाल देंगे छोटे छोटे काट के उसको हम डाल देंगे। अब इसको फ्लेम मीडियम करके थोड़ा सा फ्लेम बढ़ा के अच्छे से भून लेंगे ताकि जो उसमें कच्चापन था ब्लांच करने के बाद हल्का सा उसमें कच्चापन रहता है वो चला जाए।
तो इस तरह से मैं भून लूँगी। जब आप ये लहसुनी पालक करेंगे ना, बहुत भीनी भीनी खुशबू आएगा। एकदम बेसिक मसाले हैं, कोई फैंसी चीज़ें नहीं है, हमारे घर में सब रहते अवेलेबल रहते हैं। तो बस जब इस तरह से भून जाए तो आपको लगे कि थोड़ा सा सूख गया है जो पालक हम डाले थे, तीन से चार मिनट लगेगा। तो इसमें हम डालेंगे जो पालक का प्यूरी था ना, हम बाकी पालक का जो प्यूरी बनाए थे वो डाल देंगे। तो पालक का प्यूरी डाल के उस पालक में जो ग्राइंडर में हम पीसे थे उसमें एक कप पानी दे के इसमें डाल देंगे ताकि ये अच्छे से लटपट हो जाए। बेसन हम भुने थे, पानी दिए, पालक का प्यूरी दिए, तो बहुत अच्छे से ये लटपट होगा। और इस स्टेज पे आपको फ्लेम मीडियम पे रखना है, एकदम हाई नहीं करना है। पालक को पकाते हुए भी कभी भी आप हाई फ्लेम पे ना पकाएं, नहीं तो पालक इंस्टेंटली कलर चेंज करेगा। तो बस अब इस स्टेज पे नमक डाल दें, ज़्यादा ना डालें, कम ही डालें, चख के आप डालें। उसके बाद मिला लें। अब सब चीज़ हमें डल गया तो इसमें एक हल्का सा सौंधापन लाने के लिए मैं इसमें एक बहुत अच्छा इंग्रेडिएंट डालूंगी, वो मैं यहाँ पे डाल रही हूँ डेढ़ बड़ा चम्मच Milk Powder. आप चाहें तो आपके पास दही हो, आप दही डाल सकते हैं दो बड़ा चम्मच, या Fresh Cream दो बड़े चम्मच। मैं बेसिक डाल रही हूँ, Milk Powder सबके घर में अवेलेबल रहता है। तो इसको मीडियम फ्लेम पे हम डाल देंगे डेढ़ बड़ा चम्मच Milk Powder, कोई भी ब्रांड का डालें। जितना पालक मैं ली हूँ मैं उसके हिसाब से बता रही हूँ, मिला लें। अब इससे क्या होगा, एक बहुत अच्छा क्रीमीनेस सबलाइम टेस्ट आ जाएगा। अच्छे से मिला लेंगे और आप फ्लेम पूरा लो कर देंगे। बस एक मिनट तक इसको पका लें। अब जब तक ये पकता रहेगा ना, हम मिला लिए हैं अच्छे से जो Milk Powder है, तब तक हम इसका सेकंड तड़का तैयार कर देते हैं। बहुत ही अच्छा इसका सेकंड तड़का बनता है, एकदम टेस्टी वाला। तो इस उसके लिए मैं डेढ़ बड़ा चम्मच Butter यहाँ पे ली हूँ, आप चाहें तो घी भी ले सकते हैं। एकदम ढाबा वाला तड़का लगेगा अभी। उसमें मैं जो हरा मिर्च का होता है ना, एक रेड वाला, red chilli, fresh red chilli, वो ली हूँ। आप चाहें तो सूखी मिर्च भी ले सकते हैं, उसको इस तरह से काट ली हूँ। और डेढ़ बड़ा चम्मच लहसुन की कली को काट ली हूँ छोटा छोटा। जब Butter या घी आप जो ले रहे हैं गर्म हो जाए उसमें डाल दें। बहुत लोग ना इस तड़के में जीरा डालते हैं, मैं पर्सनली प्रीफर नहीं करती हूँ, मैं नहीं डाली हूँ। आप चाहें तो इस तड़का में थोड़ा सा जीरा भी डाल सकते हैं। तो जब तड़का हो जाए इसको हम उस इस पे डालेंगे पालक पे। और ये जो खुशबू आएगा ना, थोड़ा सा बचा ली हूँ गार्निशिंग के लिए, ये जो खुशबू आएगा लहसुन और मिर्चा का, ये पूरा लहसुनी पालक को कंप्लीट कर लेगा। तो मेरा बहुत ही शानदार तड़के वाली लहसुनी पालक एकदम Dhaba Style रेडी है। ताज़े घर का पालक से बना हुआ बेहतरीन लहसुनी पालक। छोटी छोटी बातें मैं बहुत शेयर की हूँ। अभी इसको मैं सर्व करती हूँ और देखिए मेरा कितना अच्छा बॉडी आया है लहसुनी पालक का, एकदम क्रीमी रसेदार, एकदम बहुत अच्छा ही प्यारा सा कलर आया है। और जो तड़का बचाई थी ना, इसको इसके ऊपर डाल दूंगी, इससे इसका प्रेजेंटेशन भी अच्छा होगा और स्वाद और निखर के आएगा। तो लहसुनी पालक Su's Food Corner का स्टाइल का रेडी है। छोटी छोटी बहुत बातें बताई हूँ, जैसे मैंने बोला, अच्छे से पालक को ब्लांच करना और बेहतरीन तरीके से पकाना, सब चीज़ें मैं शेयर की हूँ। तो ये वीडियो आप देखेंगे तो आपका बहुत अच्छा बनेगा।
तो उम्मीद करती हूँ मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा होगा तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक stay safe, love life and happy fooding.